Hello guys welcome back to my channel this is Lakshmi coaching centre बच्चों, आज मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ multiply fractions का। कैसे करते हैं? चलिए करते हैं। बहुत इजी है। देखिए, ये मेरा क्वेश्चन है। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आपको क्या करना है? फोर बाई नाइन लिखना है। जहाँ बाई है वहाँ मल्टीप्लाई एंड फाइव ऊपर का ऊपर में मल्टीप्लाई कर लीजिए। फोर फाइव जा ट्वेंटी और नीचे क्या है बच्चों? नाइन ओके नाइन से इसको डिवाइड कर लीजिए। नाइन से इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा बच्चों? नाइन टू जा एटीन, यहाँ आया टू, यानी आंसर आ जाएगा बच्चों टू टू, ये नाइन। आंसर आ चुका है। है ना इजी? चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, पहले इसको ये जो मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में हम ला, लाते हैं। तो फोर्टीन का थ्री में मल्टीप्लाई हुआ तो क्या आएगा बच्चों? फोर्टी टू। फोर्टी टू में वन प्लस कर लिया तो क्या आया? फोर्टी थ्री, और यहाँ हमने लिखा सेवन। ओके, अब देखिए एक काटने का प्रोसेस होता है बच्चों। अगर हम इसको ऊपर नीचे काट सकते हैं, एक ऊपर का एक नीचे का, एक ही टेबल से काटना है। देखिए ये क्या ये दोनों नंबर एक टेबल में आते हैं? नहीं आते हैं ना। चलिए हम इन दोनों को चेक करते हैं। सेवन और फोर्टीन क्या एक टेबल में आते हैं? आते हैं ना। किस टेबल में आते हैं? सेवन के टेबल में आता है। ओके, तो सेवन वन जा सेवन एंड सेवन टू जा फोर्टीन, तो आंसर आ गया बच्चों मेरा forty three divided by two. Two से इसको फिर डिवाइड कर दीजिए ऐसे। देखिए टू टू ज़ा फोर, थ्री यहाँ से किया, टू वन जा टू, यहाँ आया वन, यानी आंसर आ जाएगा बच्चों ट्वेंटी वन। रिमाइंडर को ऊपर लिखिएगा और जिससे डिवाइड करते हैं नीचे, यानी आंसर मेरा आ चुका है। चलिए करते हैं नेक्स्ट सम्स। ये भी बहुत ईजी है बच्चों। पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। बाई की जगह मल्टीप्लाई लिखिएगा, टू का टू लिखिएगा। फिर मैंने आपको अभी काटने का प्रोसेस बताया है, एक ऊपर का एक नीचे का, एक संग कटेगा लेकिन एक ही टेबल से, याद रखिएगा। चाहे वो तिरछा हो, चाहे वो सीधा सीधा हो, चाहे वो ऐसे हो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए करते हैं। टू वन जा टू एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो आंसर क्या है बच्चों? ऊपर फाइव आया, नीचे सिक्स, वन का यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है, तो ये आंसर आ चुका है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। ये देखिए क्वेश्चन तो हमें सीधा ही सीधा दे दिया, अब इसे काटते हैं। चलिए, क्या ये दोनों नंबर एक ही टेबल में आता है? नहीं आता है। ठीक है, अब हम दे, देखते हैं कि ये दो नंबर जो हैं क्या वो एक ही टेबल में आते हैं? आते हैं ना, फाइव के टेबल में आता है बच्चों। तो देखिए फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड फाइव टू जा टेन। अब ऊपर ऊपर क्या बचा बच्चों? एट और टू बचा और नीचे थ्री बचा। चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एट टू जा sixteen and divided by three. अब क्या करते हैं, इसे थ्री से डिवाइड कर लेते हैं। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यानी वन आया यहाँ पर।
तो मैंने आपको पहले ही बताया, जिस आंसर जो यहाँ पे सॉरी ये जो डिवाइड करते हैं वो यहाँ लिखिएगा, रिमाइंडर को ऊपर लिखिएगा एंड जिससे डिवाइड करते हैं उसको नीचे। तो ये देखिए आंसर आ चुका है। चलिए करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, हम क्या करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए टू बाई नाइन है, जहाँ बाई है वहाँ पे फाइव लिख लीजिएगा, फिर नाइन बाई फोर्टीन। मैंने आपको सिखाया था बच्चों काटने का प्रोसेस, एक ऊपर का एक नीचे का, चाहे वो तिरछा हो, चाहे ऐसे हो, चाहे ऐसे हो, चाहे ऊपर नीचे कैसे भी हो, वो कट सकता है। लेकिन याद रखिएगा काटने का एक ही प्रोसेस है, एक ही टेबल से ऊपर और नीचे कटता है, चाहे वो किसी का भी टेबल हो। जैसे कि देखिए मैं नाइन के टेबल से नाइन को काट रही हूँ, नाइन वन जा नाइन एंड नाइन वन जा नाइन, कट गया। ऐसे कटा ना, अब देखिए ये भी कट जाएगा, ये भी दोनों एक ही टेबल में आते हैं। कौन से टेबल में आते हैं? टू के टेबल में आते हैं। सही सोचा आपने। देखिए टू वन जा टू एंड टू सेवन जा फोर्टीन। तो बच्चों ऊपर वन और वन बचा, यानी वन वन जा वन, और नीचे वन और सेवन बचा, यानी वन सेवन जा सेवन। आंसर आ चुका है, है ना आसान? देखिए ये वाला, पहले इसे मिक्स फ्रैक्शन में जो दिया हुआ है इसको हम प्रॉपर फ्रैक्शन में लाते हैं। क्या करते हैं, इनका मल्टीप्लाई करते हैं, जो आंसर आता है उसको इसमें प्लस कर देंगे। तो चलिए करते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में वन प्लस किया तो क्या आया बच्चों, sixteen and divided by five, फिर मल्टीप्लाई, फोर टू जा एट, एट थ्री एट आया, एट में थ्री को प्लस कर लीजिए तो क्या आएगा, इलेवन बाई फोर, ये तो आ चुका है। अच्छा बच्चों ये बताइए कि क्या ये दो नंबर एक टेबल में आते हैं? नहीं आते हैं। क्या ये दोनों नंबर एक टेबल में आते हैं? नहीं आते हैं। क्या ये दोनों आते हैं एक ही टेबल में? हाँ आते हैं, फोर के टेबल में। देखिए फोर वन जा फोर एंड फोर फोर जा सिक्सटीन, है ना इजी। चलिए अब जो ऊपर ऊपर बचा है उसका एक संग मल्टीप्लाई कर दीजिए और जो नीचे बचा है बच्चों उसका नीचे में ही। तो इलेवन फोर जा forty four and divided by five, five से इसको डिवाइड कर दीजिए तो क्या आएगा, फाइव एट जा फोर्टी एंड ये फोर बाई फाइव, आंसर आ चुका है। बहुत ईजी है बच्चों। चलिए नेक्स्ट करते हैं। देखिए आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। इस क्वेश्चन में भी देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में थ्री बाई एट लिखिए, बाई की जगह मल्टीप्लाई फोर टू ज़ा eight and one nine divided by four. अब क्या करेंगे बच्चों, क्या ये ऊपर नीचे जो नंबर है वो क्या एक ही टेबल से कटता है? नहीं कटेगा। ये दोनों भी एक टेबल में नहीं आते हैं, ये भी दोनों नहीं आते हैं, ये भी दोनों नहीं आते, तो किसी कीमत पे नहीं होगा। ओके, तो इस सिचुएशन में क्या करना है कि ऊपर ऊपर जो नंबर है उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए। थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन एंड एट फोर जा थर्टी टू। आंसर आ चुका है बच्चों।
देखिए थ्री सिक्स एटीन एटीन में टू प्लस कीजिएगा तो क्या आएगा? Twenty by three okay into ten one जा टेन और टेन में वन प्लस कीजिएगा तो नाइनटीन बाई टेन। क्या ये कट सकता है? देखिए, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया। अब ऊपर क्या बचा? देखिए, टू बचा एंड नाइनटीन बचा और नीचे थ्री बचा। तो नाइनटीन टू जा क्या होता है बच्चों? थर्टी एट और नीचे थ्री। थ्री से इसे डिवाइड कर दीजिए। कैसे करेंगे? देखिए यहाँ थ्री वन जा थ्री, एट आया, थ्री टू जा सिक्स, माइनस किया तो यहाँ टू आया, यानी आंसर आ जाएगा बच्चों twelve and two by three. Answer आ चुका है। अगर बच्चों इन क्वेश्चंस में कहीं दिक्कत हो तो प्लीज़ मुझसे शेयर कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बच्चों, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।